नमस्कार, आज हम टमाटर की बिना तेल वाली chutney बनाएँगे, जो खाने में बहुत ही चटपटी बनती है और बहुत ही जल्दी बन जाती है। इसके लिए मैंने पाँच टमाटर लिए, तीन हरी मिर्च लूँगी मैं, चार कलियाँ लहसुन की लूँगी, आधा नींबू, एक टुकड़ा अदरक का, धनिया पत्ती लूँगी, एक छोटा प्याज लूँगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ऐसा जाली वाला पैन लेंगे और अब फ्लेम को ऑन कर देंगे। फ्लेम को हमने लो कर देना है और इसके ऊपर अब हम टमाटर को रख देंगे। ऐसे एक एक करके हमने टमाटर रखने हैं। तो एक बार मैं इसके ऊपर चार टमाटर रख रही हूँ। यहाँ पर मैंने एकदम लाल टमाटर लिए हैं। तो अब ये भुनना स्टार्ट हो गया है। टमाटर को मैं इस तरह से बीच बीच में पलटती रहूँगी ताकि ये सभी साइड से अच्छे से भून जाए। भुने टमाटर की chutney का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। ये इस तरह से भुन गए हैं टमाटर, इन्हें मैं निकाल लूँगी। अब एक टमाटर जो बच गया था, दो हरी मिर्च और चार कलियाँ लहसुन की मैं भूनने के लिए रख दूँगी। लो फ्लेम पे हम भून रहे हैं। अब ये भूनकर तैयार हैं। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे। अब हमने जो टमाटर भुने थे उसका छिलका हम इस तरह से उतारेंगे। टमाटर भुने हुए का छिलका उतारना बहुत ही आसान है, बहुत ईजिली छिलका उतर जाता है। तो इस तरह से हम पाँचों टमाटर का छिलका उतार लेंगे। ऐसे हम हरी मिर्च भी साफ़ कर लेंगे इस तरह से। और ऐसे ही मैं लहसुन को भी साफ़ कर लूँगी। इस तरह से लहसुन को भी मैंने साफ़ कर लिया। अब एक इस तरह से कद्दूकस लेंगे और उसकी इस वाली बड़े वाली साइड से हम टमाटर को कसना शुरू करेंगे। टमाटर की इस तरह से जो गांठ है वो हम निकाल देंगे और ऐसे हम पाँचों टमाटर घिस लेंगे। ऐसे हमने पाँचों टमाटर घिस लेने हैं। ये देखिए, इस तरह से टमाटर का पल्प तैयार है।
अब हम टमाटर के इस पल्प को ऐसे बॉल के अंदर डाल देंगे। अब लहसुन की चार कलियाँ जो हमने भुनी थी, दो हरी मिर्च और एक अदरक का टुकड़ा हम लेंगे। अदरक को हम इस तरह से छील लेंगे
और लहसुन के साथ डाल देंगे।
अब 10 से 12 काली मिर्च लेंगे और उसे भी इस छोटे इमाम दस्ता कह दीजिए या आप कुंडी सोटा बोलते हैं उसमें डाल दीजिए और ऐसे अच्छे से क्रश कर लीजिए। ऐसे हमने इन सभी चीज़ों को क्रश कर लिया। अब जो हमने टमाटर का पल्प लिया था उसके अंदर हम ये क्रश करा हुआ मिक्सचर डाल देंगे। इस तरह से हमने मिक्सचर को डाल दिया। अब डालने के बाद में
एक हरी मिर्च
बच गई थी, उसे हम इस तरह से काटेंगे। ऐसे टुकड़ों में काटने के बाद में टमाटर के बॉल में डाल देंगे। अब एक तवे के ऊपर हम जीरा डालेंगे और उसे भुनेंगे। एक चम्मच जीरा लिया है, उसके ऊपर मैंने आधा चम्मच हींग डाला है, उसे भी हम भून लेंगे। हमें जीरा काला नहीं करना है, बस हल्का ब्राउन होने पे हम गैस को बंद कर देंगे और इस तरह से जीरा को हम क्रश कर लेंगे। और इसे हम टमाटर के पल्प में डाल देंगे। एक जो प्याज है उसको ले लेंगे और बारीक काट लेंगे और उसे
टमाटर के पल्प में डाल देंगे। अब आधा बड़ा चम्मच लाल मिर्च लेंगे और उसे भी इसमें डाल देंगे।
स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, आधा नींबू डालेंगे और इसे अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत अच्छे से मिक्स कर रहे हैं हम इसे। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। जब आपके घर में कोई सब्ज़ी ना हो तो आप इससे ही एज ए सब्ज़ी खा सकते हैं। परांठे के साथ, रोटी के साथ खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनती है ये, बहुत ही चटपटी बनती है। अब इसके ऊपर हम धनिया पत्ती डालेंगे।
ये देखिए कितनी बढ़िया tamatar ki chutney बनके तैयार हो रही है। अब धनिया पत्ती डालने के बाद में हमने क्या करना है, हमने इस सारे मिक्सचर को एक बार फिर से मिला लेना है। और ये देखिए एकदम लाजवाब चटपटी tamatar ki chutney बनकर तैयार है। यकीन मानिए घर में सबको बहुत पसंद आएगी अगर आप इस तरीके से tamatar ki chutney बनाएंगे तो। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। Thank you.